नमस्कार। Gramin Samajshastra के अंतर्गत आज हम बात करेंगे Gramin Samajshastra की उत्पत्ति और विकास के बारे में। चूँकि भारतीय समाज में Gramin Samajshastra का विशेष महत्व है, इसके अध्ययन का विशेष महत्व है, क्योंकि भारत ग्राम प्रधान देश है और इसलिए ये जानना आवश्यक है कि Gramin Samajshastra की उत्पत्ति कब, कहाँ, किन परिस्थितियों में हुई। तो आज का ये व्याख्यान इसी विषय पर केंद्रित है। हम बात करते हैं Gramin Samajshastra की उत्पत्ति और विकास के बारे में। Gramin Samajshastra समाज से पूर्व की अवस्था वाले समाज, आदिम समाज, जनजातीय समाज, आखेटक समाज, मछली पालक समाज, गिरिजन, घुमंतु पशुपालकों, अनेकानेक प्रकार के समाज देखे जा सकते हैं। इसका ये तात्पर्य है कि ग्रामीण समाज की जब विधिवत पहचान हुई, उससे पहले ये सारे समाज आते हैं। ग्रामीण समाज को विधिवत रूप से बाद में देखा गया। जितने भी ये समाज हैं, इन समाजों का अध्ययन सामाजिक मानवशास्त्र करता है। सोशल एंथ्रोपोलॉजी में जैसा हम जानते हैं कि आदिम समाजों का अध्ययन किया जाता है। जब मानव ने कृषि करना प्रारंभ किया, अर्थात जब मानव कृषि से पहली बार जुड़ा, एक स्थान पर स्थायी रूप से रहने लगा, तब ग्रामों का विकास हुआ। मानव के विभिन्न समाजों के क्रम में आदिम समाज, ग्रामीण समाज, कस्बाई समाज, नगरीय समाज आदि देखने को मिले और इसी क्रम में समाजशास्त्र में अनेक शाखाओं की उत्पत्ति और विकास भी हुआ है। Gramin Samajshastra भी समाजशास्त्र की ही एक शाखा है जो ग्रामीण समाजों का क्रमबद्ध, व्यवस्थित और वैज्ञानिक अध्ययन करती है। गांवों का इतिहास बहुत पुराना है, लेकिन Gramin Samajshastra का इतिहास उतना पुराना नहीं है। यहाँ हम इस बात को ध्यान रखें कि Gramin Samajshastra का इतिहास 19वीं शताब्दी से ही प्रारंभ हुआ। इस प्रकार जब से ग्रामीण समाज का क्रमबद्ध और व्यवस्थित अध्ययन वैज्ञानिक विधियों से प्रारंभ हुआ, तभी से ये विषय अर्थात Gramin Samajshastra अर्थात समाजशास्त्र की ये विशिष्ट शाखा हमारे सामने आई।
सिम्स ने अपनी पुस्तक एलिमेंट्स ऑफ़ रूरल सोशियोलॉजी में इस बात का स्पष्ट रूप से उल्लेख किया है कि जिस समय सामान्य समाजशास्त्र का जन्म भी उस समय हुआ जब ग्रामीण जीवन अत्यधिक असंतुलित हो गया था। तो सिम्स Gramin Samajshastra को समाजशास्त्र से जोड़कर प्रस्तुत करते हैं कि जब ग्रामीण जीवन असंतुलित हुआ तो तभी जो है सामान्य समाजशास्त्र की उत्पत्ति हुई। वर्तमान में ग्रामीण समाजशास्त्र का उदय आवश्यकता की ही then है। जिस प्रकार ग्रामीण समाजशास्त्र का विकास तीव्र गति से हो रहा है, इसके अध्ययन में विद्यार्थियों की रुचि बढ़ रही है, इस पर शोध कार्य हो रहे हैं, निश्चित रूप से ये जो चीज़ है वो आवश्यकता के कारण है। यानी ये आवश्यकता है आज कि हम ग्रामीण समाजशास्त्र को समझें, गाँवों को समझें, उनकी समस्याओं को समझें, उनके विकास को समझें, उनके विकास की दिशा को समझें, दशा को समझें। तो इस प्रकार से ये बहुत महत्वपूर्ण है। चार्ल्स होफर अगला नाम है। चार्ल्स होफर ने अपनी पुस्तक में ये स्पष्ट किया है कि ग्रामीण समाजशास्त्र अन्य सभी विज्ञानों के समाज किसी आवश्यकता के परिणामस्वरूप विकसित हुआ है। वैज्ञानिक विचारों के क्षेत्र में यह मूल तथ्य है कि जब कभी मानव मस्तिष्क को विचलित करने वाली घटनाओं का वर्तमान विज्ञानों अथवा पद्धतियों द्वारा संतोषप्रद अध्ययन नहीं किया जाता, उसी समय कोई ना कोई विज्ञान प्रकाश में आता है और यह बात ग्रामीण समाजशास्त्र के बारे में बिल्कुल सटीक है। दरअसल 19वीं शताब्दी घटनाओं ने गाँवों में अनेक समस्याएँ पैदा कर दी थी, जिसके परिणाम स्वरूप ग्रामीण समाजशास्त्र की स्थापना हुई। ये जो प्रमुख घटनाएँ थीं जिनके परिणाम स्वरूप ग्रामीण समाजशास्त्र का उदय हुआ, उन घटनाओं में प्रमुख रूप से मशीनों द्वारा उत्पादन, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उदय, औद्योगिकरण, नगरीकरण की प्रक्रिया में तेजी, यातायात और संचार के साधनों का तीव्र गति से विकास और विस्तार, ये सभी घटनाएँ सम्मिलित हैं। और अगर हम ये कहें कि इन घटनाओं ने ही ग्रामीण समाजशास्त्र को जन्म दिया, तो ये कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। तो ये घटनाएँ वो हैं जिनके परिणामस्वरूप बहुत से विद्वानों ने अपना ध्यान गाँवों पर केंद्रित किया और उनके सभी के संयुक्त प्रयास के परिणामस्वरूप ग्रामीण समाजशास्त्र का उदय हुआ।
इसके उदय को हम, इसकी उत्पत्ति को हम कुछ हेडिंग्स के अंतर्गत बात करेंगे, चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ग्रामीण समाजशास्त्र का उदय America में किस प्रकार हुआ। ग्रामीण समाजशास्त्र विषय की उत्पत्ति और विकास में America के विद्वानों का विशेष योगदान रहा है। जिस प्रकार समाजशास्त्र की उत्पत्ति में फ्रेंच थिंकर्स, फ्रेंच फिलोसोफर्स और सोशियोलॉजिस्ट्स का योगदान रहा है, उसी प्रकार जब ग्रामीण समाजशास्त्र की बात होती है तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि ग्रामीण समाजशास्त्र की उत्पत्ति में अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट्स का विशेष योगदान रहा है। America में ग्रामीण समाजशास्त्र का विकास 19वीं शताब्दी में मानवतावादी दर्शन के कारण हुआ। ह्यूमनिस्टिक जो फिलोसॉफी लोगों की थी, उसने इसको जन्म दिया। 1890 से 1920 अर्थात लगभग 30 साल का ये समय था। इस अवधि में America के गाँवों में भूमि का मूल्य बहुत बढ़ गया था, भूस्वामियों का वर्चस्व बढ़ गया था, किसानों की भूमि छिन गई थी, लोग गाँवों को छोड़कर नगरों की तरफ पलायन कर रहे थे, गाँव वीरान और नष्ट हो रहे थे, देश में अनाज की कमी का डर पैदा हो गया। सिम्स ने उन दशाओं का वर्णन करते हुए लिखा है कि America में यह संपूर्ण काल ग्रामीण सामाजिक पतन का काल था। ये तीस साल का समय था, वो ग्रामीण ग्रामीण सामाजिक पतन का काल कहकर के सिम्स ने पुकारा है, क्योंकि आ, इसमें निश्चित रूप से ग्रामों से लोग जा रहे थे। ग्रामीण समस्याओं को हल करने और ग्रामीण लोगों का भला करने के लोगों में इच्छा जागृत हुई। जब लोगों ने देखा, जब विचारकों ने, जब इंटेलेक्चुअल्स ने ये देखा कि गाँव खाली हो रहे हैं, लोग जा रहे हैं कुछ समस्याओं के कारण, तो एक उनके अंदर इच्छा पैदा हुई कि क्यों ना गाँवों का भला हो। तो सर्वप्रथम इस दिशा में पादरियों ने, प्रीस्ट्स ने यह कार्य प्रारंभ किया। बाद में अनेकों विद्वान इस क्षेत्र में आए, विद्वान, अध्यापक, इन सभी ने ग्रामीण साहित्य का सृजन किया। यही वह समय था जब ग्रामीण समाजशास्त्र का जन्म हुआ। इस साहित्य ने America में Gramin Samajshastra के अध्ययन को संभव बनाया। जो अध्ययन, जो साहित्य लिखा गया विद्वानों द्वारा, अध्यापकों द्वारा, प्रीस्ट द्वारा, इस अध्ययन ने निश्चित रूप से Gramin Samajshastra के अध्ययन को संभव बनाया। लोग Gramin Samajshastra से जुड़े। America के कई कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में Gramin Samajshastra का विधिवत अध्ययन प्रारंभ किया गया और जिन विश्वविद्यालयों में Gramin Samajshastra का अध्ययन प्रारंभ हुआ उनमें प्रमुख थे शिकागो विश्वविद्यालय, मिशिगन विश्वविद्यालय, विस्कॉन्सिन विश्वविद्यालय और हार्वर्ड विश्वविद्यालय। 1908 में डीन वैली की अध्यक्षता में ग्रामीण जीवन आयोग की नियुक्ति America के राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने ग्रामीण एवं कृषि जीवन की समस्याओं का अध्ययन करने के लिए की। इस आयोग का प्रतिवेदन Gramin Samajshastra के लिए अधिकार पत्र सिद्ध हुआ। 1906 से 1912 के बीच कोलंबिया विश्वविद्यालय में Gramin Samajshastra से संबंधित कई शोध लेख प्रकाशित हुए, कई रिसर्च पेपर्स प्रकाशित हुए, जो क्षेत्रीय साक्षात्कार पद्धति पर आधारित थे और आंकड़ों से जो फैक्ट्स थे उनसे परिपूर्ण थे, उनसे भरपूर थे। जे एन विलियम्स ने अमेरिकन कस्बा, बी एच विल्सन ने क्लेवर पहाड़ी, एन एल सिम्स ने होजियर ग्राम आदि रचनाएँ प्रकाशित की। ये क्षेत्रीय साक्षात्कार पद्धति पर आधारित थी। गैल्पिन ने कृषक समुदाय का सामाजिक और शरीर रचना शास्त्र नामक पुस्तक लिखी। ये सभी पुस्तकें निश्चित रूप से Gramin Samajshastra के विकास में, Gramin Samajshastra को लोगों तक पहुँचाने में, विद्वानों तक पहुँचाने में विशेष रूप से सहायक हुई। और इस प्रकार से America में जिन विद्वानों ने, जिन समाजशास्त्रियों ने Gramin Samajshastra को आगे पहुँचाने में, आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया, उनमें जो नाम थे वो नाम निश्चित रूप से J N Williams, B H Wilson, Sims, Galpin आदि थे। इनको कभी भी नहीं भुलाया जा सकता, क्योंकि अगर ये ना होते तो हो सकता है कि Gramin Samajshastra के विकास की दिशा आज वो ना होती जो आज है।
इसके बाद ये सोचा गया, ये विचार किया गया, नीतियाँ बनाई गई कि ग्रामीण समाजशास्त्र को कॉलेजों में भी पढ़ाया जाए, कॉलेजों के पाठ्यक्रम में सिलेबस में शामिल किया जाए। तो कॉलेज पाठ्यक्रम के लिए 1916 में जे एम गिलेट ने एक पुस्तक लिखी। 1917 में America में सोशियोलॉजिकल सोसाइटी के अंतर्गत ग्रामीण समाजशास्त्र पर एक अलग विभाग की स्थापना की गई। अमेरिकन सरकार ने राज्यों को ग्रामीण समाजों के अध्ययन में सहायता देने के लिए 1925 में पुर्नेल अधिनियम बनाया। 1936 में 1936 में रूरल सोशियोलॉजी क्वार्टरली मैगजीन प्रारंभ हुई। 1937 में रूरल सोशियोलॉजिकल सोसाइटी की स्थापना हुई और ये वो चीज़ें हैं जिन्होंने ग्रामीण समाजशास्त्र की नींव को मजबूत किया, इसको आगे बढ़ाया। इससे ग्रामीण समाजशास्त्र विषय का तेजी से प्रचार और प्रसार हुआ, जिसका प्रभाव जिसका प्रभाव द्वितीय महायुद्ध के बाद संसार के विभिन्न राष्ट्रों में देखा जा सकता है। संयुक्त राष्ट्र संघ अर्थात यूएनओ ने Greece, Italy, Japan, South America और अन्य राष्ट्रों के लिए ग्रामीण सामाजिक अध्ययनों को प्रकाशित किया। ग्रामीण समाजशास्त्र के विकास में उल्लेखनीय योगदान में नेल्सन की रूरल सोशियोलॉजी, लूमिस और वोगल की रूरल सोशियोलॉजी, बर्ट्रेंड की रूरल सोशियोलॉजी, कोब और ब्रूनर की a study of rural society महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। ग्रामीण समाजशास्त्र के विकास एवं प्रसार में America के वैज्ञानिक Sorokin, Zimmerman, Taylor, Landis, Robert Redfield, Smith, Kolb Brenner, ये वो नाम हैं जो कभी नहीं भूले जा सकते। ये वो व्यक्तित्व हैं जिन्होंने समाजशास्त्र को एक दिशा प्रदान की, समाजशास्त्र की नींव को मजबूत किया, समाजशास्त्र को आगे बढ़ाया, समाजशास्त्र को जन जन तक पहुंचाया, समाजशास्त्र को संसार के कोने कोने में पहुंचाया। तो हम ये कह सकते हैं कि ग्रामीण समाजशास्त्र के उत्पत्ति और विकास में अमेरिकन समाजशास्त्रियों का, अमेरिकन विद्वानों का, चर्च के प्रीस्ट्स का, अमेरिकन टीचर्स का विशेष योगदान रहा है। धन्यवाद।